विश्व फलक पर मशहूर गुजरात के गरबा को यूनेस्को द्वारा 2023 की अमूल्य सांस्कृतिक विरासत घोषित किया गया है, जिससे गरबा को एक नई पहचान मिली है।
It is with great pride and happiness that on behalf of my country, India, I welcome the inscription of the Garba of Gujarat on the representative list of the intangible cultural heritage of humanity under agenda item number eighteen dot com eight dot B dot thirty-two with reference to nomination file number 01962. Today, 6th December, this day of this inscription will be remembered as a day of celebration, not just in the state of Gujarat, not just in all of India, but also in countries in Africa, the SIDS, and the world where the Indian diaspora lives. I take this opportunity to thank UNESCO, the Ministry of Culture, Government of India, the local community involved, and all those who participate in Garba, to experience the Garbadance, to wear its exquisitely handcrafted costumes. I invite you to visit India, to visit Gujarat during the Navratri festival and enjoy the experience of a lifetime. I will speak a line in the Gujarati language, which means Garba exhibits the spirit of Gujarat. Garba એ ગુજરાતની ભાવના છે.
गुजरात का गरबा देश विदेश में वैसे ही प्रसिद्ध है और अब गरबा को एक नई पहचान वर्ल्ड heritage के रूप में मिली है। यूनेस्को ने 2023 की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में गरबा को घोषित किया है और इसलिए आज पूरे गुजरात में उत्साह का माहौल है। अलग-अलग कार्यक्रमों के आयोजन हो रहे हैं और गरबा को विश्व स्तर पर जो पहचान मिली है उसे आज गुजरात सेलिब्रेट कर रहा है। और आखिरकार क्यों ना हो, गरबा यानी गुजरात की एक अनोखी पहचान। नवरात्रि में मां अम्बा की आराधना के साथ-साथ किए जाने वाला गरबा देश विदेश में इतना अब प्रसिद्ध हो गया है कि कोई भी फोक फेस्टिवल हो, गरबा वहां जरूर होता है। इसीलिए यूनेस्को ने इसे 2023 के वर्ष में जो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की अलग-अलग फॉर्म का ऐलान किया है उसमें गरबा को भी शामिल किया है। आज गरबा और गरबा को जो पहचान मिली है उस पर बात करने के लिए हमारे साथ वडोदरा की जानी मानी आर्टिस्ट प्रोफेसर पारुल शाह जुड़ी हुई हैं और उनसे भी जानेंगे कि आखिरकार वो कितनी खुश हैं गरबा को एक विश्व स्तर पर पहचान दिलाने पर। मैम, गरबा को एक विश्व स्तर पर पहचान मिली है, क्या कहेंगे इस पर?
जय माता जी। पहली तो बात ये है कि ये सब माता जी की कृपा से हुआ है अब तक और होता रहेगा। और वैसे तो गरबा विश्व स्तर पे जाना माना और प्रैक्टिस किया जाता है, क्योंकि जहाँ जहाँ गुजराती है वहाँ गरबा तो होता ही है, होना ही है, आप हम सब जानते हैं। पर ये एक पहचान जो आपने बताया कि अमूर्त अमूल्य धरोहर है, तो ये कुछ छोटी मोटी बात नहीं है, ये एक अपनी धरोहर है और उसको इतने तक जो चली आ रही है उसको आगे बढ़ाना और उसकी आगे की बढ़ती हुई डायरेक्शन में ले जाना, ये हमारा अब सबका बहुत बड़ा दायित्व हो जाता है। यूनेस्को भी कहते हैं कि जो हुआ है, जो आया है, वो अद्भुत है, पर अभी उसको संवर्धन करना और उसको आगे बढ़ाना ये हम सबकी जिम्मेवारी है, क्योंकि जैसे जैसे समय बदलता है, स्थल काल सब बदलता है, तो लोगों का पद्धति, विचार, सोच सब बदलते हैं। तो उसमें इसके जो प्राण तत्व है, जैसे कि इक्वालिटी, सब लोग समान है, उसमें ना धर्म की है कोई जगह, उसमें ना कोई उम्र की है, ना इकोनॉमिक्स की जगह है, ना पॉलिटिक्स की जगह है। जब गो गरबे में गोल घूमते हैं और माता जी की बीच में स्थापना होती है, तो कोई भी छोटा हो या बड़ा हो, उम्र से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये हमें तत्कालिक चालू रखना है। और गरबा है तो ये सर्कल है, पृथ्वी है, तो हम खंबे से खंबे जुड़ के साथ में जाते हैं, हम इंडिपेंडेंट है फिर भी हम साथ में है। तो ये ये जो उसका प्रैक्टिसिंग स्वरूप है वो बहुत सारी चीज़ें कहता है, ये बहुत सारी चीज़ें पूरी विश्व को सिखाता है और ये इसमें कोई जेंडर बायस नहीं है, एवरीथिंग इज इंक्लूसिव. जब हम कहते हैं कि माता जी के जो रक्षक है वो ही तो माता के भक्त है और इक्वल है, तो ये हमें पूरे समय तक सर्कल को बढ़ाना है।
गरबा का स्वरूप अब बदलता जा रहा है। जब यूनेस्को ने एक वर्ल्ड heritage के रूप में इसे दुनिया भर में रिकॉग्नाइज किया है, तब गरबा के बदलते स्वरूप को हम कैसे बचा पाएँ? क्योंकि आप भी हमेशा से इस पर काम करते रहे हैं और VNM TV भी इस पर हमेशा काम करता रहा है, तो आज इस बात पर बात बनती है कि गरबा का जो प्राचीन स्वरूप है उससे हम कैसे संजो कर रख पाएंगे।
प्राचीन की जब बात करते हैं तो आज मैंने ये बंधेज की दुपट्टा लिया है। अब जो वो समय में बंधेज होता था, मोटा होता था, कपड़ा मोटा होता था, अब इतने कितना फाइन वर्क हो गया है, तो वो और ये भी चलता है। तो उसी हिसाब से <clears throat> garba का जो सर्कल का स्वरूप है वो तो जीवंत रहेगा ही, नहीं तो उसको दूसरा नाम देना पड़ेगा। Then it is not garba. Each, each thing has a form and it has a content. The content may change but the forms remains the same. And I think there will be, जब तक जैसे बोलते हैं ना चंदा चांद सितारा, तो वो सर्कल रहेंगे। जब तक पृथ्वी गोल रहेगी तो garba क्यों नहीं रहेगा? मुझे तो ये लगता है कि बदलाव तो आएगा। देखिए कोई चीज है परंपरा में ही परिवर्तन है, परिवर्तन में ही परंपरा है, तो बदलाव तो आएगा, तभी तो हमारा प्राण जिंदा रहेगा, नहीं तो, तो हम डेड हो जाएंगे। तो वो तो होगा। मगर आज चणिया सीधा पहनते थे, खाली मरून कलर का पहनते थे, तो अब थोड़ा घेर वाला हुआ, अब अस्सी कली का हुआ, अब तीन लेयर का हुआ, तो हुआ। और उसके साथ पहले सिंपल मूवमेंट थी, अब ये घेर दिखाने को इधर से इधर टर्न हुआ तो होगा। And that's the beauty, and that's the creativity. तो वो तो होगा ही। उसको ये बदलाव नहीं कहा जाता, उसके प्राण में बदलाव नहीं आता जब तक हम साथ में नृत्य करेंगे, जब हम छोटे बड़े का भेद नहीं रखेंगे।
Garba वडोदरा शहर में और मुझे लगता है पूरे gujarat में लोग ऐसे लोग हैं जो पूरे साल ये नौ दिन की वेट करते हैं। आज एक विश्व स्तर पर पहचान मिली है, तब आपके दिल में कितनी खुशी है जितनी एक गुजराती के दिल में होगी, क्या कहेंगे इस पर?
शब्द नहीं है, इतना आनंद है, इतना आनंद है, बस क्या कहें। ये तो मैंने पहले किया, ये सब माता जी की कृपा है और हम सब लोग उसमें साथ रह के बस एक ही भावना है कि ये garba जो है वो हम दिल में समझे, हमारे जीवन में उतारे। खाली नृत्य करने के लिए, सज धजने के लिए नहीं है garba. ये garba आत्मसात करने के लिए है।
का मैंने देखा है विदेशी लोगों को भी आपको garba सिखाते हुए मैंने देखा है। अब जब विश्व स्तर पर पहचान मिली है, इसे आगे कैसे बढ़ाया जाए? आप जैसे आर्टिस्ट हैं, gujarat सरकार है, किस तरीके की कोशिश होंगी आगे?
अभी सरकार से क्या करेंगे, वो उनका एक ढांचा बनेगा कि ये, ये सबको मान्य रखते, आ, ये इंटेंजिबल heritage के जो एलिमेंट्स है उसको मान्य रखते हमें कैसे आगे बढ़ाना है। पर हमने पहले ही इसमें भी प्रपोज किया है कि we should have a learning and centre where from all over the world people can come, not learn just three tali, but learn all about what is Garba, what is art and culture of Gujarat, what is the people of Gujarat. और उसी तरह से जैसे कि हमारे लोग जो है, कोई ऑस्ट्रेलिया है, कोई अमेरिका है, तो उनके बच्चों को भी वो लोग समर वेकेशन में पंद्रह दिन भेज के यहाँ गरबे सिखा सकते। गरबे के साथ रणु माता जी का दर्शन कराओ और पावागढ़ में माता जी को चढ़ने को जाओ और यहाँ जो एलजीबीटी कम्युनिटी है, क्योंकि वो लोग तो माता जी के रखवाले हैं, तो उनको सब में एक कैसे समझो। तो ये लाइक वो ऑस्ट्रे ऑस्ट्रिया, जर्मनी, स्विट्जरलैंड से वो लोग आए थे, तो हमने उनको एक वीक ऐसे पूरा ज्ञान दिया था, उनको बैठ के गरबा गाना सिखाया था। सबसे बड़ी चीज़ है वो शब्द और संगीत, क्योंकि वो गरबा गाएंगे, जब गाएंगे मानो गरबो रे रमे राज ने दरबार, तब पता चलेगा कि राज के दरबार में कितनी इक्वालिटी होती है। तो वो काम हमें करना होगा, कंसिस्टेंटली करना होगा, ऐसे नहीं कि चलो छोड़ दिया कर दिया, नहीं।
आज हर एक गुजराती बेहद खुश होगा क्योंकि वो चीज़ जो हमें बेहद पसंद है आज उसे विश्व स्तर पर पहचान मिली है। और पारुल बहन ने जैसे कहा कि गरबा का थोड़ा बहुत स्वरूप बदलता रहेगा, लेकिन गरबा आज भी माँ की आराधना के लिए नौ दिन वडोदरा में जैसे होता है, पूरे गुजरात में जैसे होता है, उसे विश्व फलक पर जो पहचान मिली है उसे आगे ले जाने में हम सबका सहयोग है। लेकिन आगे भी हमारे बच्चों में ये पूरा कल्चर डेवलप करने की, ये भी शायद हमारी ही ये जो विरासत है, हम बहुत सारी चीजें बच्चों को देके जा सकते हैं, लेकिन ये गरबा जैसी जो विरासत है वो भी हमें अपने बच्चों को देकर जानी है और तभी गुजरात और गुजरात का गरबा हमेशा के लिए समृद्ध कहा जाएगा।